याद रखना पाक अधिकर्त कस्मीर भी फिर कस्मीर का ही पार्ट होने वाला है जम्मो कस्मीर का ही भाग होने वाला है और यही तो हल्चार है पाकिस्तान में वे अपने लोग तंद्र को बचा नहीं पाए एक तरह भारत है और दोसरे तरह पाकिस्तान है रोटी के लाने पड पारा है कि कहीं पर पाक अधिकर्द कस्मीर उससे अलग होने की आवाज उखा रहा है कि बारी संख्या में मद्दाताओं का मद्दान के लिए उमर्ना जुनाव के प्रफिन के रुजहान को ये दिखाता है कि उन्होंने प्रिवारवादी रास्नीपी को विभाजनकारी रास्नीपी को तिलान जली दिये और वे आज जमो कस्मीर के अंदर एक लोगतांत्रिक सरकार चाते हैं और लोक्तांत्रिक सरकार के माध्यम से विकास की मुख्यधारा के साथ जुड़ करके एक भारत स्रेश्ट भारत की सजग प्रहरी की रुप में काम करना चाते हैं पैनोर भाईयों सांति पूर्ण तरीके से चुनाओं और भारती जनता पार्टी की यहां पर वापसी याद रखना पाक अधिकरत कस्मीर भी फिर कस्मीर का ही पार्ट होने वाला है जम्मु कस्मीर का ही भाग होने वाला है और यही तो हल्चा है पाकिस्तान में वे अपने लोगतंत्र को बचानी पाए उनको अपने लोगतंत्र को बचाने के लिए मसकत करनी पड़ रही है और मसकत करते करते आद पाकिस्तान इस इस्किति में पहुँच गया है कि वहाँ पे एक किलो आटा केले भी लाले पड़ रहे हैं आप देख रहे होंगे भारत है असी करोड लोगों को फिरी में राशन की सुविधा का लाप दे रहा है साथ करोड लोगों को पांच लाग रुपे हर वर्स स्वास्त बीमा का कबर देता है जीवन जोती बीमा योजना हो या जीवन सुरक्सा बीमा योजना बारा करोड किसानों को किसान सम्मा निदी का लाप दे रहा है दस करोड गरीबों के घर में सोचाले का निर्मान कर रहा है कर दिया है दस करोड गरीबों को उज्जुला योजना का फ्री का सिलेंडर उपलब्द करवा चुका है एक तरव भारत है और दोसरे तरफ पाकिस्तान है रोटी के लाने पड़ रहे है साभाई गरूप से धिकमंगा पाकिस्तान आज अपने आपको नहीं समाल पा रहा है कहें पर पाक अधिकर्ट कस्मीर उससे अलग होने की आवाज उठा रहा है तो कह रहा है कि हमें भी तो अधिकार था जम्हु कस्मीर के चुनाओं में भाग लेने का और जम्हु कस्मीर के चुनाओं के साथ पाक अधिकर्ट कस्मीर में भी मुर्सिदाबाद में भी अगर चुनाओं होता नथ तो और अच्छा संदेश जाता लेकिन संदेश आपको देना है इस चुनाओं के मातिम से दोसे तब बल्चिस्तान अलग से कह रहा है और कह रहा है कि पाकिस्तान से हमारी केमिस्टी तो मिलती ही नहीं है हमारी केमिस्टी उससे मिलती ही नहीं है क्योंगे पाकिस्तान तो मानवता का गुस्मन है यह मानवता का एक कैंसर है इस कैंसर से दुनिया को मुक्ति मिलनी ही चाहिए और उस मुक्ति के लिए हम सब आपके पास आएं कहने के लिए वैन और भायों जब हम आपके पास यहां पर आएं मैं केवल आपके माध्यम से कांग्रेस के नेता सी रहुल गांधी से कुछ प्रस्ण करना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ उनसे कि जो नेशनल कांफरेस ने जम्मु कस्मीर के लिए अलग जंडे की बात कही है क्या वहाँ उसका समर्थन करते है क्या राहुल गांधी 370 और 35 ए को वापस ला करके जम्मु कस्मीर को फिर से असान्थ और आतंग बात के युक में धकेलने की नेशनल कांफरेंस की मांग का समर्थन करता है क्या कॉंग्रेस कस्मीर के युवाव की कीमत पर पाकिस्तान के साथ वारता करके फिर से अलगाबाद को बढ़ावाद देने का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस पार्टी पाकिस्तान के साथ एलो सी ट्रेड शुरू करने के नेशनल कांफरेंस के नेड़ने से फिर से बौडर पार से आतंग बात का पोसन करने का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस आतंगबाद और पत्थर बाजी की घट्नाओं में सामिल लोगों के परिजलों को फिर से सरकारी मौकरी में पहाल करके आतंगबाद दोसद गर्दी और बंद के दौर को फिर से लाने का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस के साथ अपने आरक्षन बिरोधी चेरे को फिर से सामले लाने का प्रियास नहीं कर रही है और क्या जो यहां पर प्रधान मुंत्री मौती जी ने दलितों को गुजरों को बकरवालों को पहाडियों को आरक्षन की सुवधा प्रदान की है क्या नेशनल कॉंफरेंस के द्वारा ने समाप्त करने की गोशना का क्या वह समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस साती है कि संक्राचार प्रवत तक्तिय सुलेमान और हरी प्रवत कोह यह मारन के नाम से जाने जाए क्या कॉंग्रेस जमो कस्मीर के अर्थविवस्ता को एक बार फिर से ब्रस्ताचार की आग में जोंक कर पाकिस्तान समर्थि गिने चुने परिवारों के हातों का हातों में सोपने का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस पार्टी नेशनल कॉंफेंस के जमो और घाटी के बीच भेदभाव की राजनीती का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस और रहुल गांदी कस्मीर को आटोनमी देने की नेशनल कॉंफेंस की विवाजनकारी सोच और नीतियों का समर्थन करती है बैन और भाईयों हमें भोलना नहीं चाहिए ये आर्टिकल 370 पंडित नेरू ने यह दंस जमु कस्मीर के लोगों को दिया था घाटी में कस्मीरी पंडितों का प्लाइन कांग्रेस और नेरू की बज़े से हुआ देश की आजादी के बाद बैन और भाईयों जब देश के सवीर राज्य विकास की मुक्यधारा के साथ जुड़ चुके हैं तब जमु कस्मीर के अंदर विकास की धारा से यहां की जनता जनारदन को क्यों बंचित रखा गया बैन और भाईयों और आज इसलिए आज मैं आपके पास सायों कहने के लिए आज तो जमु कस्मीर की पैचान जो मैंने आपको बताया चिना ब्रिट जोजिला टनल डॉक्टर स्यावा परसाद मुखरची टनल ये सभी आज जमु कस्मीर की पैचान बन चुके हैं ये जमु कस्मीर को एक नई पैचान दिला रहे हैं